So hey everyone, this is Akshansh Garg. So welcome to the new chapter in this series that is place of supply. So place supply का जो आपके एग्जाम में है MCQs में काफ़ी पूछा जाता है, केस स्टडीज काफ़ी पूछी जाती है। इनफैक्ट 6 मार्क का, 5 मार्क का, 9 मार्क का क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। तो प्लेस सप्लाई का काफ़ी वेटेज आपके एग्जाम में रहता ही है, हर बार ही रहता है, हर अटेम्प्ट के अंदर रहता है। So let's start without wasting any single moment. Place supply से सबसे पहले हम क्या देखो, प्लेस सप्लाई बेसिकली हम पढ़ के हो रहे हैं, इससे हम क्या डिटरमाइन करते हैं। तो प्लेस सप्लाई से ये पता चलता है कि भाई CGST IGST लगाएं, IGST लगाएं, मतलब सप्लाई इंटर स्टेट है, इंटर स्टेट है। तो देखो भाई, इंटर स्टेट सब कब मानेंगे, जब लॉस और POS, location of supplier and place of supply अगर डिफरेंट स्टेट के अंदर होंगे तो इंटर स्टेट सप्लाई होगी, और लॉस और पॉस अगर सेम स्टेट के अंदर होंगे तो इंटर स्टेट सप्लाई होगी। ठीक है, देखो बिफोर स्टार्टिंग this chapter, देखो जो इस चैप्टर की मेन थीम है ना, प्लेस सप्लाई गवर्नमेंट क्या मानती है, गवर्नमेंट का इंटेंशन यही रहता है कि जो रिसीवर है, जिसने पैसा खर्च किया है, उसी की लोकेशन को अपन प्लेस सप्लाई माने। ठीक है, GST का एक डेस्टिनेशन बेस्ड कॉन्सेप्ट है, तो भाई जो भी रिसीवर है ना, जिसने खर्चा किया है, उसी स्टेट को टैक्स मिलना चाहिए, क्योंकि उसी स्टेट का हक बनता है टैक्स मिलने का जिसने खर्चा किया है। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। देखो मेनली इस चैप्टर के अंदर 4 सेक्शन है, सेक्शन 10, 11, 12 और 13। सेक्शन 10 और 11 गुड्स के बारे में, 12 और 13 सर्विसेज के बारे में। सेक्शन नंबर 10 क्या बोलता है कि अगर सप्लायर एंड रिसीवर दोनों इंडिया के अंदर है तो सेक्शन नंबर 10 लगेगा, गुड्स की बात कर रहा हूं। और 11 के अंदर इंपोर्ट एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स दोनों में से एक भी जना बाहर होगा तो सेक्शन नंबर 11 लगेगा। If I talk about section number 12 तो उस केस में क्या होगा, सर्विस की बात है, सप्लायर एंड रिसीवर दोनों इंडिया के अंदर होंगे, और section number 13 import and export of service. तो सबसे पहले जब भी क्वेश्चन आएगा आपको ये आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि ये क्वेश्चन सेक्शन नंबर 10 का है, 11 का है, 12 का है, 13 का है। इसके अंदर काफी सारे सब सेक्शंस दे रखे हैं, तो मैं आपको बताता रहूंगा कि कौन सा सब सेक्शन काम का है, जो आपको याद रहना चाहिए, इसका नंबर भी याद रहना चाहिए, और किसका नहीं रखोगे तो भी चलेगा। Let's start with section number 10। Section number 10 क्या बोलता है, 10(1)(a)। 10(1)(a) बोलता है कि देखो अगर गुड्स का मूवमेंट इन्वॉल्व है, फॉर एग्जाम्पल किसी ने मुझे ऑर्डर दिया दिल्ली से कि भाई जयपुर से सामान दिल्ली पहुंचाओ, तो जहां पे भी गुड्स का मूवमेंट टर्मिनेट होगा, जहां पे भी मूवमेंट खत्म होगा, वही प्लेस सप्लाई माना जाएगा। Delhi will be considered as a place supply. अगर सामान मैं जयपुर से दिल्ली भिजवाता हूं, या वो दिल्ली से आके खुद लेके वापस दिल्ली जाता है, दिल्ली से जयपुर आता है फिर लेके जाता है, या कोई थर्ड पर्सन दिल्ली लेके जाता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मूवमेंट सप्लायर करे चाहे रिसीवर करे चाहे कोई थर्ड पर्सन करे, बट अल्टीमेटली जहां मूवमेंट खत्म होगा, टर्मिनेट होगा, वही प्लेस सप्लाई माना जाएगा। 10(1)(b) के अंदर आते हैं। 10(1)(b) क्या बोलता है, bill to ship to model. ध्यान रखिएगा सेक्शन 10 के अंदर bill to 10(1)(b) bill to ship to model काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में काफी बार पूछा जाता है। इसका आपको सेक्शन नंबर भी याद होना चाहिए, 10(1)(b) bill to ship to model. समझना मेरी बात, bill to ship to model क्या बोलता है, जैसे सपोज करो ए कहां का है, सपोज करो मुंबई का ए, ठीक है। ए ने कोई सामान खरीदा, बी को बोला कि भाई आप सामान सी के यहां पहुंचा दो, सी कहां रहता है, अहमदाबाद में रहता है, ठीक है। बी को पैसा कौन दे रहा है, ए पैसा दे रहा है, ठीक है। बिल किसके नाम बनेगा, ए के नाम पैसा बनेगा। बस ए ने बोल दिया कि सामान मैं खरीद रहा हूं बी से बस, लेकिन आप डिलीवरी सी के यहाँ करवा दो, शिप यहाँ। बी कह रहा है भाई साहब आप कहीं डिलीवरी ले रहे हो, हमको उससे क्या फर्क पड़ता है, शिप इसके नाम पे हो रहा है, बिल इसके नाम पे हो रहा है। तो लॉजिकली मैंने आपको क्या बोला भाई, जो खर्चा करेगा उसी जगह को गवर्नमेंट प्लेस सप्लाई बनाती है। वैसे तो मूवमेंट यहाँ खत्म हो रहा है, लेकिन नॉर्मल वाला केस नहीं है, यहाँ पे 3 पार्टीज इन्वॉल्व है, तो इस केस में होगा जो बिल टू के लोकेशन होगी ना, उसी को प्लेस सप्लाई माना जाएगा। सपोज करो एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे आपके एग्जाम में काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे सपोज करो एक पर्सन है, इसका नाम है राहुल।
राहुल ने ऑर्डर दिया राम को, ठीक है, राहुल ने ऑर्डर दिया राम को और कहा कि भाई मेरे को 100 टीवी चाहिए, 100 टेलीविजन चाहिए। और राहुल कहाँ रहता है? राहुल रहता है सपोज करो मुंबई में, राम रहता है सूरत में, ठीक है। अब राहुल ने पैसे दे दिए राहुल को, राहुल ने राम को पैसे दे दिए 10 लाख रुपीस कि भैया मेरे को 100 टीवी चाहिए, ठीक है। अगर राम सप्लाई करता राहुल को, तो इस केस में अपन प्लेस सप्लाई क्या मानते हैं? एज फॉर सेक्शन 10(1) जहां पे भी मूवमेंट टर्मिनेट होगा वही प्लेस सप्लाई मान लेते हैं, मुंबई मान लेते हैं। लेकिन अब राम ने देखा कि यार उसके पास तो स्टॉक है नहीं, तो वो किसके पास आया? वो गया सपोज करो योगेश के पास, ठीक है। योगेश रहता है जयपुर के अंदर, ठीक है, योगेश रहता है जयपुर के अंदर। राम ने योगेश को कहा कि साहब 100 टेलीविजन चाहिए, मैं आपको 8 लाख रुपीस देता हूँ, 8 लाख रुपीस। तो जितने अमाउंट आपको दिखेंगे उतने ही प्लेस सप्लाई माना जाएगा, जितने अमाउंट उतने प्लेस सप्लाई, ठीक है। अब what did Ram said to Yogesh कि we want 100 television, okay. अब इस केस में प्लेस सप्लाई क्या माना जाएगा, सुनना मेरी बात। तो देखो भाई, योगेश बिल बनाएगा राम के नाम पे और शिप करेगा राहुल। राम ने योगेश को क्या कहा कि बिल मेरे नाम पे बनाओ, शिप कर दो आप राहुल को, bill to ship to model. तो इस 8 लाख रुपीस के केस में प्लेस सप्लाई क्या माना जाएगा, जो बिल टू की लोकेशन होगी, राम की लोकेशन होगी, that is सूरत। तो लोकेशन ऑफ सप्लायर क्या हो गई, सप्लायर तो जयपुर का योगेश और लोकेशन ऑफ रिसीवर सूरत, जिसके नाम पे बिल बनेगा। तो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट स्टेट हो गए, आईजीएसटी लग जाएगा 8 लाख रुपीस के ऊपर, ठीक है। और अगर अपन बात करें इस वाले केस की, राहुल एंड राम वाले केस की, तो in that case section 10(1)(a) will apply and as per the section 10(1)(a) जहां पे भी मूवमेंट टर्मिनेट होगा वही प्लेस सप्लाई मान लिया जाएगा। So the place supply will be Mumbai for 10 lakh rupees. ये क्वेश्चन है अपने बुक के अंदर, दो क्वेश्चन ऐसे दे रखे हैं, आशा एंटरप्राइजेस करके आपको याद आ रहा होगा, और शिमंग कर्नाटका करके एक और क्वेश्चन था, दो क्वेश्चन थे, ठीक है। तो आप दोनों क्वेश्चन इसी कॉन्सेप्ट पे बिल थे, bill to ship to model. अगर डिटेल में देखना है डिटेल रिवीजन वीडियो देखो, और जिन लोगों ने भी क्लासेस वगैरह देख रखे हैं उनको तो एकदम अच्छे से हो रहा होगा। कमेंट बॉक्स में बताओ कि आप लोगों को कॉन्फिडेंस आ रहा है कि नहीं आ रहा, क्योंकि क्लासेस में ये सब देखा, डिटेल में देखा, ये तो बहुत सुपर फास्ट रिविजन है, ठीक है साहब। 10(1)(b) bill to ship to model. अब हम आते हैं 10(1)(c पे, जहां पर भी गुड्स का मूवमेंट इन्वॉल्व नहीं है उस केस में प्लेस सप्लाई क्या माना जाएगा। अगर मूवमेंट इन्वॉल्व नहीं है तो देखो समझना मेरी बात, मूवमेंट इन्वॉल्व नहीं, फॉर एग्जांपल आपने एक बिल्डिंग खरीदी, बिल्डिंग के अंदर एसी रखा हुआ है, अब इनडायरेक्टली वो एसी भी आपने खरीद लिया साहब, तो उस एसी का प्लेस सप्लाई क्या माना जाएगा, जहां पे भी वो एसी इंस्टॉल्ड है, जहां पे भी वो एसी रखा हुआ है, इमूवेबल है, कोई टेबल रखी हुई है, कोई लैंप रखा हुआ है, तो वही प्लेस सप्लाई माना जाएगा जहां पे भी वो रखी हुई है। बात खत्म। 10(1)(ca पे अपन आएंगे, 10(1)(d पे आते हैं। 10(1)(d क्या बोलता है कि देखो अगर गुड्स असेंबल या इंस्टॉल करवा रहे हो आप, तो जहां पे भी गुड्स असेंबल या इंस्टॉल करवा रहे हो वही प्लेस सप्लाई माना जाएगा। फॉर एग्जांपल आपने अपनी फैक्ट्री के लिए कोई मशीन असेंबल करवाई, तो जहां पे भी मशीन असेंबल हुई ना, जिस जगह पे भी जितना भी खर्चा लगा उसका पूरा प्लेस सप्लाई वही मान लेंगे। देखो पहली प्रायोरिटी तो ये रहती है कि जो जो रिसीवर की लोकेशन है, जो खर्चा कर रहा है वही प्लेस सप्लाई माने, ठीक है। तो मैक्सिमम आप जितने भी केसेस देखोगे सेक्शन 10, 11, 12 गवर्नमेंट का यही इंटेंशन है, ठीक है। बाकी इतने सारे केसेस बना रखे हैं। सेक्शन 10 के अंदर 10(1) भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। 10(1)(e) पे आते हैं कि where the goods are supplied on board. याद करो मैंने क्लास के अंदर आपको ट्रेन वाला एग्जांपल दिया था, अगर याद आ रहा है कि एक ट्रेन के अंदर एक पैसेंजर चढ़ता है, रास्ते में मूवीज देखता है, फिर कुछ गुड्स ऑन बोर्ड होते हैं, गुड्स भी लेता है। याद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर देना, फिर आगे बढ़ो। तो देखो सेक्शन 10(1)(e) क्या बोलता है कि अगर आप रास्ते में गुड्स ऑन बोर्ड कर रहे हो तो जिस जगह से गुड्स ऑन बोर्ड हुए, जहां पे गुड्स सेल हुए उससे मतलब नहीं है, जिस जगह से गुड्स ऑन बोर्ड हुए वही प्लेस सप्लाई माना जाएगा, चाहे फ्लाइट हो चाहे कुछ भी हो। मेरे ख्याल से क्लियर है आपका, ठीक है, सॉर्टेड है। आगे बढ़ते हैं। अब अपन आते हैं सेक्शन नंबर 11 पे। सेक्शन नंबर 11 क्या बोलता है, ये भी गुड्स के बारे में ही है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स। अगर आप गुड्स इंपोर्ट करोगे तो प्लेस सप्लाई क्या माना जाएगा, जाहिर सी बात है इंपोर्ट पे गवर्नमेंट टैक्स लगाती है, लोकेशन ऑफ इंपोर्टर को प्लेस सप्लाई माना जाएगा, और एक्सपोर्ट करोगे तो प्लेस सप्लाई, एक्सपोर्ट पे कोई टैक्स लगता ही नहीं, आउटसाइड इंडिया माना जाएगा। अब इंपोर्ट के केस में भी प्लेस सप्लाई क्या माने इंडिया में, जहां पे भी इंपोर्टर रहता है, सपोज करो आप रहते हो आगरा में, इंपोर्ट आपने करा चेन्नई पोर्ट से, सामान पहले चेन्नई आया, चेन्नई से आगरा आया, तो चेन्नई नहीं होगा प्लेस सप्लाई, आगरा होगा जहां पे आपकी लोकेशन है। ऐसे तो फिर पूरे इंडिया का इंपोर्ट चेन्नई से हो रहा है, मुंबई से हो रहा है, तो सारा का सारा टैक्स ही उन स्टेट्स को चला जाएगा, ऐसा नहीं होता। सेक्शन नंबर 12 पे आते हैं। मैंने बताया ना मेन इंटेंशन क्या लॉ मेकर का, जो खर्चा कर रहा है ना उसी स्टेट को टैक्स मिलना चाहिए। सेक्शन नंबर 12 पे आते हैं, और लॉजिकल भी बात है, आपके पेरेंट्स आप पे खर्चा कर रहे हैं, फ्यूचर में आपकी कमाई उन्हीं को मिलनी चाहिए ना। सेक्शन नंबर 12 क्या बोलता है, सर्विस के लिए बोलता है, सर्विसेज के लिए सप्लायर और रिसीवर दोनों इंडिया के अंदर होंगे तो सेक्शन नंबर 12 लगेगा। 70% क्वेश्चन सेक्शन नंबर 12 से ही आता है। सेक्शन नंबर 12 सबसेक्शन 1 क्या बोलता है, यही बोलता है कि सप्लायर एंड रिसीवर दोनों इंडिया के अंदर होंगे तो सेक्शन नंबर 12 सबसेक्शन 1 लगा दो। सेक्शन नंबर 12 सबसेक्शन 2 बोलता है जनरल रूल। देखो 12 सबसेक्शन 3 से 12 सबसेक्शन 14 तक कुछ स्पेसिफिक केसेस दे रखे हैं, उन स्पेसिफिक केसेस के अंदर अगर आपका केस फॉल करता है तो आप उन स्पेसिफिक केसेस के अंदर जाएंगे, ठीक है। और अगर उन स्पेसिफिक केसेस के अंदर अगर आपका केस ऐसा फॉल नहीं करता है तो आपके ऊपर जनरल रूल लगेगा। फॉर एग्जाम्पल भैया जैसे सपोज करो 12-13 केसेस दे रखे हैं, ठीक है। अभी इमेजिन करो कि भाई किसी के हाथ की बीमारी तो हाथ की दवाई लेगा, पैर की बीमारी पैर की, पेट की पेट की, तो अलग अलग बीमारियों की अलग अलग दवाइयां हैं, ठीक है। अब कोई बीमारी किसी में फॉल ही नहीं कर रही तो फिर जनरल दवाइयां लेनी पड़ेंगी। तो इसी तरीके से है कि सेक्शन 12 सबसेक्शन 3 से 12 सबसेक्शन 14 तक स्पेसिफिक केस है तो वो लगा दो, नहीं तो जनरल रूल में चलो। जनरल रूल क्या बोलते हैं, सबसे पहले अपन उसमें आते हैं कि देखो भाई अगर B2B transaction है, बिजनेस टू बिजनेस, ठीक है, कि भाई रिसीवर भी आईटीसी क्लेम करेगा, अपने बिजनेस के लिए खर्चा कर रहा है, तो गवर्नमेंट कह रही है देखो रिसीवर अगर आईटीसी क्लेम करेगा ही ना तो वैसे भी हमको कोई टैक्स तो मिलना नहीं है उसमें, क्योंकि वो तो वैसे भी कैशबैक ले लेगा, कैशबैक ले लेगा मतलब आईटीसी क्लेम कर लेगा वो तो। उस केस में गवर्नमेंट ने बोला सिंपल रखते हैं, देखो B2B के अंदर तो कि अगर B2B transaction है तो location of such registered person, जहां पे भी रिसीवर रजिस्टर्ड है ना वही प्लेस सप्लाई मान लेंगे, सो that उसको भी आईटीसी लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी अगर B2B transaction हुआ तो। और B2C transaction हुआ तो उस केस में प्लेस सप्लाई क्या माना जाएगा, पहली प्रायोरिटी लोकेशन ऑफ रिसीवर, जाहिर सी बात है मैंने आपको बोला।
B2C transaction तो पहली priority government location of receiver ही रखती है। अब रिसीवर की लोकेशन भी नहीं पता और वो अनरजिस्टर्ड है, तो इन that case कुछ तो प्लेस सप्लाई मानना ही है, फिर in that case location of supplier को हम प्लेस सप्लाई मान लेंगे, ठीक है। मेरे ख्याल से आपको सारी चीजें रिकॉल हो रही है, लेकिन कई लोग ऐसे भी होंगे जो रिवीजन वीडियोस वगैरह से कर रहे होंगे खाली। तो देखो भाई, अगर आपको लगता है ना कि अभी भी डाउटफुल है, किसी भी फैकल्टी का क्लास खरीद के निपटा दो इस कहानी को, चाहे मेरा चाहे किसी और का, बट ये कहानी लंबी नहीं चलनी चाहिए, क्योंकि आपके हर अटेम्प्ट के अंदर आप अपने 7 से 8 लाख रुपए का अपॉर्चुनिटी लॉस कर ही रहे हो। 12 सबसेक्शन 3 में आते हैं। 12 सबसेक्शन 3 क्या बोलता है, ध्यान से सुनना, इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लेना इसको, जैसे 10(1) भी मार्क करवाया, इमूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड। तो 12 सबसेक्शन 3 एंड 13 सबसेक्शन 4 दोनों इमूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड हैं, दोनों एक साथ ही खत्म करवा देते हैं। इस चार्ट की मदद से आपके दोनों खत्म हो जाएंगे। सुनना मेरी बात, देखो भाई, चीजों को कॉम्प्लिकेट करना ही नहीं, मैंने इस चार्ट से एकदम इसको एकदम ईजी एंड सॉर्टेड बनाने की कोशिश करी है। ये बोलता है कि देखो प्रॉपर्टी के केस में बेसिकली 3 केसेस होते हैं, एक लोकेशन ऑफ सप्लायर, एक लोकेशन ऑफ रिसीवर, वो तो हर केस में होता ही है, एक लोकेशन ऑफ प्रॉपर्टी, बिल्कुल जाहिर सी बात है। इन्होंने बोला कि इन तीनों इवेंट के अंदर तीनों जो चीजें दे रखी हैं, सप्लायर, रिसीवर, प्रॉपर्टी की जो लोकेशन, तीनों में से अगर दो लोकेशन भी इंडिया के अंदर है ना तो प्लेस सप्लाई इंडिया माना जाएगा। तीन में से दो अगर इंडिया के बाहर है तो प्लेस सप्लाई आउटसाइड इंडिया माना जाएगा, मेजोरिटी रूल। अब अपन ने बोला कि भाई तीनों में से दो इवेंट अगर इंडिया के अंदर है तो प्लेस सप्लाई इंडिया मानो। इंडिया में भी कहाँ, इंडिया में पहली priority of location of property को दो, ठीक है। पर मान के चलो प्रॉपर्टी इंडिया में है ही नहीं, सप्लायर एंड रिसीवर तो इंडिया में है लेकिन प्रॉपर्टी इंडिया के बाहर है। फिर इन that case अगर प्रॉपर्टी इंडिया में है तो फिर प्रॉपर्टी के लोकेशन को प्रायोरिटी दो, प्रॉपर्टी अगर इंडिया में नहीं है तो in that case location of receiver को आप प्रायोरिटी दो। आप समझना इन एग्जांपल्स को देखो, जैसे सप्लायर दिल्ली का है, रिसीवर मुंबई का है, प्रॉपर्टी उदयपुर, तीनों के तीनों इंडिया में है, तो प्लेस सप्लाई उदयपुर मान लेंगे जो प्रॉपर्टी की लोकेशन है। सपोज करो सप्लायर दिल्ली का है, रिसीवर दुबई का है, प्रॉपर्टी मुंबई में, अब तीन में से दो इवेंट इंडिया के अंदर है। बेसिकली देखा जाए तो सेक्शन नंबर 13 का केस हो गया, सप्लायर और रिसीवर में से दोनों में से एक जना इंडिया के बाहर है। अब इस केस में तीन में से दो इवेंट इंडिया है, पहली प्रायोरिटी लोकेशन प्रॉपर्टी को दी जाएगी, मुंबई माना जाएगा। थर्ड वाला केस देखो, सप्लायर दिल्ली का है, रिसीवर मुंबई का है, लेकिन प्रॉपर्टी दुबई में है। भाई अब तीन में से दो इवेंट है तो इंडिया में, लेकिन प्लेस सप्लाई प्रॉपर्टी की लोकेशन नहीं मान सकते क्योंकि वो इंडिया के बाहर है, तो in that case place supply will be location of receiver, that is Mumbai. मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। लास्ट वाले केस पे आते हैं, समझना मेरी बात। सप्लायर इंडिया के अंदर है, रिसीवर इंडिया के बाहर है और प्रॉपर्टी मल्टीपल कंट्रीज के अंदर है। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान के चलो मैंने मिस्टर एक्स को हायर किया, मैं कहाँ रहता हूँ, मैं रहता हूँ सपोज करो जयपुर, और मैंने मिस्टर एक्स को हायर किया जो कि हैं साहब मुंबई के, नहीं जो कि मान के चलो दुबई के हैं, मिस्टर एक्स दुबई के हैं, ठीक है। मैंने इनको बोला कि देखो मेरी काफ़ी प्रॉपर्टीज़ हैं, मेरी 4 प्रॉपर्टीज़ में आपको इंटीरियर डिजाइनिंग करनी है। इन्होंने कहा कर देंगे। मैंने कहा एक प्रॉपर्टी मेरी लंदन के अंदर, एक सिंगापुर के अंदर, एक न्यूयॉर्क के अंदर, ठीक है, और एक मेरी प्रॉपर्टी पुणे के अंदर। 4 प्रॉपर्टीज हैं, एक न्यूयॉर्क, एक लंदन और एक सिंगापुर। चारों प्रॉपर्टीज का मिला के मैं आपको कितना दे रहा हूं, मैं आपको 50 लाख रुपीस दे रहा हूं चारों प्रॉपर्टी का, आप मेरा इंटीरियर डिजाइनिंग कर दो। तो देखो सप्लायर इंडिया के बाहर, रिसीवर इंडिया के अंदर, और प्रॉपर्टी इंडिया में भी है और इंडिया के बाहर भी है, तो इस पूरे का ही आप प्लेस सप्लाई इंडिया मान लो, पुणे मान लो। अगर प्रॉपर्टी मल्टीपल कंट्रीज के अंदर है जिसमें से एक प्रॉपर्टी टैक्सेबल टेरिटरी के अंदर है, एक प्रॉपर्टी इंडिया के अंदर है, तो पूरे का प्लेस सप्लाई आपको इंडिया ही मान लेना है। तो इस केस में पूरे का प्लेस सप्लाई इंडिया हो जाएगा। इस पे काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। अभी आप कहीं शादी के लिए गए, इमूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई सी भी सर्विस हुई, प्रॉपर्टी का आपको इंटीरियर डिजाइनिंग कराना है, आप किसी होटल में स्टे करें, इन प्रॉपर्टी से रिलेटेड कुछ भी हो, सब इसके अंदर आ जाएगा। 12 सेक्शन 4 पे आते हैं। 12 सेक्शन 4 क्या बोलता है कि अगर आप कोई भी पर्सनल सर्विसेज लेते हैं जिसमें जिम, रेस्टोरेंट, ब्यूटी पार्लर, तो इस केस में फिटनेस की सर्विसेज जहां पे भी आपका प्रेजेंट होना जरूरी है, तो जहां पे भी आप सर्विसेज लोगे वही प्लेस सप्लाई मान लेंगे। फॉर एग्जाम्पल आप रहते दिल्ली के हो, रहने वाले दिल्ली के हो, जॉब मुंबई में कर रहे हो, आपने मुंबई में जिम ज्वाइन कर लिया, तो प्लेस सप्लाई मुंबई हो जाएगा। वो आपसे थोड़ी पूछेगा भैया आप दिल्ली के हो क्या, अच्छा दिल्ली गवर्नमेंट को टैक्स दे देंगे फिर, ये सब नहीं होता। तो बड़ा जेनरिक है, मतलब this chapter is completely conceptual. अगर आप एक बार थीम समझ गए ना गवर्नमेंट की तो कुछ ईजी है। मतलब थीम वैसे तो यही है कि भाई रिसीवर की लोकेशन को ही माने, बट जहां पे रिसीवर की लोकेशन प्रैक्टिकली पूछना ही पॉसिबल नहीं है। आप रेस्टोरेंट में खाना खाने गए, उससे थोड़ी पूछोगे कहाँ से हो, फिर जहां पे भी वो सर्विस ले रहा है वही प्लेस सप्लाई मान लो। 12 सेक्शन 5 की तरफ बढ़ते हैं। 12 सेक्शन 5 क्या बोलता है, training and performance services. Training सुनते ही आपके दिमाग में B2B transaction आ जाना चाहिए, कॉर्पोरेट वाली वाइब आनी चाहिए। तो ट्रेनिंग के अंदर हमने क्या बोला, देखो अगर B2B transaction है तो location of such registered person को प्लेस सप्लाई मान लेंगे। ट्रेनिंग, अब आप बोलोगे सर ब्यूटी पार्लर में B2B क्यों नहीं था, होटल वाले केस में B2B नहीं था, इंटीरियर डिजाइनिंग। भाई देखो जहां पे गवर्नमेंट कह रही है कि तो फुल्ली दिख ही रहा है B2B है, वहीं B2B किया है। हर जगह B2B कर देगी तो गवर्नमेंट की ITC तो फ्री में बढ़ती रहेगी ना। फिर ऐसे गवर्नमेंट ऐसे नहीं दे रही B2B, government ने कहा ट्रेनिंग एंड परफॉर्मेंस सुनते ही B2B वाली वाइब आ रही है। तो रजिस्टर्ड पर्सन अगर ले रहा है तो location of such registered person, और अनरजिस्टर्ड पर्सन ले रहा है तो जहां पर भी सर्विसेज परफॉर्म की जा रही है वही प्लेस सप्लाई माना जाएगा। जैसे मैं आपको क्लास में इन्फोसिस वाला एग्जांपल देता था, जैसे मान के चलो इन्फोसिस एक कंपनी जो कि पुणे में रजिस्टर्ड है और वो एक ABC training company, एक कंपनी है ट्रेनिंग जो प्रोवाइड करती है वो दिल्ली के अंदर है, ठीक है। इन्फोसिस ने उस ट्रेनिंग कंपनी को 10 लाख रुपीस दिए और कहा कि हमारे एक अहमदाबाद में ऑफिस खुला है, आप हमारे उन एम्प्लॉयज को ट्रेनिंग दे के आओ। अब इन्फोसिस अगर पुणे में रजिस्टर्ड है तो प्लेस सप्लाई पुणे मान लेंगे 10 लाख रुपीस का, क्योंकि इन्फोसिस तो उसकी ITC claim करेगा। और मान के चलो अगर इन्फोसिस अनरजिस्टर्ड है तो प्लेस सप्लाई अहमदाबाद मान लेंगे, जहां पे भी ट्रेनिंग सर्विसेज परफॉर्म की जा रही हैं। 12 सेक्शन 6 में आते हैं एडमिशन टू एन इवेंट। आप किसी भी एडमिशन में गए, लाइक आपने कोई टिकट, एंटरटेनमेंट है, अम्यूजमेंट हो, स्पोर्टिंग इवेंट हो, साइंटिफिक इवेंट हो, कल्चरल इवेंट हो, कुछ भी हो, मतलब आप जैसे गरबा नाइट्स में गए, डांडिया नाइट्स में गए, आप इमेजिका गए, अम्यूजमेंट पार्क में गए, कुछ भी फंक्शन हो रहा हो वहां पे आप गए, ठीक है, कोई सिंगर गाना गा रहा है वहां पे आप गए, तो प्लेस सप्लाई क्या माना जाएगा, जहां पे भी इवेंट हो रहा है वही प्लेस सप्लाई मान लिया जाएगा, क्योंकि उसके अलावा कोई ऑल्टरनेटिव है ही नहीं। सर यहाँ B2B क्यों नहीं है, फालतू की बातें मत करो, कोई बिजनेस ट्रांजेक्शन तो है नहीं। 12 सबसेक्शन अपन 7 में आते हैं, इंपॉर्टेंट है, इसको मार्क कर लीजिएगा। 10(1)(b), 12 subsection 3 और 12 सबसेक्शन 7 अभी तक के इंपॉर्टेंट है। 12 सबसेक्शन 7 क्या बोलता है, ध्यान से सुनना साहब। इवेंट ऑर्गेनाइजेशन वाली सर्विस है, तो हमने आपको क्लास में क्या एग्जांपल लिया था कि जैसे मान के चलिए एक सिंगर है जिनका नाम है अरिजीत सिंह। अरिजीत सिंह क्या करते हैं, एक इवेंट ऑर्गेनाइज करवा रहे हैं वो, ठीक है। अरिजीत सिंह क्या कर रहे हैं, इवेंट ऑर्गेनाइज करवा रहे हैं, ठीक है साहब। अरिजीत सिंह कहाँ के रहने वाले हैं, अरिजीत सिंह है साहब मुंबई के हैं।
ठीक है जी। अरिजीत सिंह मुंबई के हैं। इन्होंने क्या किया, एक इवेंट मैनेजमेंट कंपनी थी जिसका नाम था Superior private limited. Superior private limited, जो कि आपके क्वेश्चन बैंक के अंदर एक क्वेश्चन होगा म्यूजिक सेरा प्राइवेट लिमिटेड वाला, याद आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में करके बताओ, हाँ जी सर सब याद आ रहा है, आप चीजों को भूले नहीं हो एंड इन रिवीजन वीडियो से आपको हर चीज रिकॉल हो रही है। सो that मैं इसी तरीके से और भी मतलब जो जो आप फीडबैक दोगे ना उसी तरीके से बाकी चैप्टर्स के रिवीजन वीडियोस बनाता रहूंगा। सुपीरियर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है जो कि कहाँ की है, दिल्ली की है, जो कि जीएसटी में रजिस्टर्ड है। ये इवेंट मैनेजमेंट कंपनी है और अरिजीत सिंह क्या है, मुंबई में रजिस्टर्ड है। इन्होंने इसको बोला कि आप 10 लाख रुपीज ले लो और हमारा एक कॉन्सर्ट करवाना है गुरुग्राम के अंदर, गुड़गांव के अंदर एक कॉन्सर्ट करवा दो। तो भाई क्या है अरिजीत सिंह का बिजनेस ट्रांजेक्शन, जाहिर सी बात है अरिजीत सिंह कॉन्सर्ट ही ऑर्गेनाइज करवा रहे हैं अपने बिजनेस के लिए, धंधा है इनका गाना गा के पैसे कमाना। तो इस केस में इन्होंने बोला B2B transaction माना जाएगा, प्लेस सप्लाई क्या माना जाएगा, location such registered person Mumbai माना जाएगा, लोकेशन ऑफ सप्लायर है दिल्ली, तो 10 लाख रुपीज का प्लेस सप्लाई क्या मान लिया जाएगा, मुंबई माना जाएगा और आईजीएसटी लग जाएगा, बात खत्म हो जाएगी। ठीक है, अगर अरिजीत सिंह अनरजिस्टर्ड होते तो प्लेस सप्लाई क्या मानते, गुड़गांव जहां पे भी इवेंट हो रहा है वही प्लेस सप्लाई मानते। ठीक है भाई, समझना मेरी बात। अगर अरिजीत सिंह जीएसटी में रजिस्टर्ड है, उन्होंने सुप्रिया को 10 लाख रुपीस दिया और कहा एक इवेंट गुड़गांव में कराओ और एक इवेंट चंडीगढ़ में कराओ, हमारा एक इवेंट चंडीगढ़ में कराओ, एक गुड़गांव के अंदर और एक चंडीगढ़ के अंदर हमारा इवेंट करवाओ, कोई बात नहीं। अगर अरिजीत सिंह रजिस्टर्ड है, B2B transaction है, कोई सोचना ही नहीं है, location of such registered person. Suppose करो अरिजीत सिंह अनरजिस्टर्ड होते हैं और सुपीरिया को 10 लाख रुपीस देते हैं और कहते हैं एक इवेंट गुड़गांव में, एक इवेंट चंडीगढ़ में, तो हम इस 10 लाख रुपीस को गुड़गांव और चंडीगढ़ के बीच में प्रोपोर्शनेट कर लेते हैं, बहुत ही बढ़िया। सपोज करो अरिजीत सिंह रजिस्टर्ड होते हैं और वो सुपीरिया को 10 लाख रुपीस देते हैं और बोलते हैं कि साहब हमारा इवेंट दुबई में करवाओ, तो B2B transaction में कोई दिक्कत ही नहीं, 10 लाख रुपीस का प्लेस सप्लाई मुंबई ही मान लेते हैं। अगर सपोज करो अरिजीत सिंह अनरजिस्टर्ड होते हैं और वो सुपीरिया को 10 लाख रुपीस देते हैं और बोलते हैं हमारा इवेंट दुबई में कराओ, in that case place supply will be location of receiver को ही प्लेस सप्लाई मानते। अगर भाई जहां पे भी इवेंट हो रहा है वो मान लेते तो फिर टैक्स इंडिया के बाहर चला जाता। याद आ रहा है कि नहीं आ रहा? ठीक है, मेरे ख्याल से आपको सब याद आ रहा होगा। ठीक है, इसी एग्जाम्पल को अपन ने एक्सटेंड किया था क्वेश्चन के अंदर। क्वेश्चन के अंदर क्या क्वेश्चन था कि भाई सुपीरिया को एक इवेंट करवाना था गुड़गांव के अंदर, तो उसने वहां पे क्या किया, एक होटल बुक कराया। होटल वाले का होटल का नाम था, क्या नाम था, होटल दमदम। होटल दमदम होटल का नाम था। और सुपीरिया ने क्या किया, एक होटल बुक कराया और होटल को 4 लाख रुपीज पे करे। होटल को 4 लाख रुपीज पे किए, तो होटल के केस में प्लेस सप्लाई आप हमेशा याद रखना सीजीएसटी एडजस्ट लगता है। होटल के केस में 99.9% होटल के केस में सीजीएसटी एडजस्ट लगता है। क्यों? क्योंकि वहीं होटल रजिस्टर्ड होता है। और as per section 10, as per section 12 subsection 3 place supply क्या मानते हैं, होटल की लोकेशन को मानते हैं। तो प्लेस सप्लाई क्या हो जाता है, होटल की लोकेशन, और लोकेशन ऑफ सप्लायर भी होटल की लोकेशन जहां पे वो होटल वाला रजिस्टर्ड है। तो इस केस में हमेशा सीजीएसटी एडजस्ट लगता है। तो 4 लाख रुपीज पे सीजीएसटी एडजस्ट अपन ने लगा दिया था। फिर याद करो उस क्वेश्चन में यह भी था कि खूब सारे ऑडियंस गुड़गांव के अंदर आए और उन्होंने कॉन्सर्ट अटेंड किया, तो उस केस में क्या होगा, और उनसे 5000 रुपीज का टिकट हमने चार्ज किया, ऐसे 400 ऑडियंस आ गए थे। तो हमने बोला था कि भाई इस केस में प्लेस सप्लाई 12 सबसेक्शन 6 के हिसाब से लगेगा, एडमिशन टू एनी इवेंट, जहां पे भी इवेंट हो रहा है वही प्लेस सप्लाई मान लेंगे। और इस केस में प्लेस सप्लाई क्या हो जाएगी, इवेंट हो रहा है गुड़गांव में, और सप्लायर की लोकेशन क्या होगी, जो पैसा आया 20 लाख रुपीज का, उस केस में सप्लायर की लोकेशन क्या है, तो लोगों की नजर में सप्लायर कौन है, अरिजीत सिंह। लोग तो अरिजीत सिंह को सुनने आ रहे हैं ना भाई। तो इस केस में IGST लग जाएगा, लोकेशन ऑफ सप्लायर तो हो जाएगा अरिजीत सिंह और प्लेस सप्लाई हो जाएगा गुड़गांव, तो 20 लाख रुपीस पे IGST लग जाएगा। इस क्वेश्चन के अंदर एक और बात थी कि अगर मान के चलो टिकट का अमाउंट 500 रुपीज होता 5000 की जगह, तो क्या करते, तो हम कंप्लीटली इसको एग्जाम्प्ट ही कर देते, क्योंकि एग्जाम्पशन के अंदर आपने एंट्री पड़ी हुई, आप प्लानिटेरियम, म्यूजिकल कॉन्सर्ट वगैरह, सर्कस वगैरह देखने जाते हो, अवार्ड फंक्शन देखने जाते हो, तो 500 रुपीज तक का टिकट होता है, तो कंप्लीटली एग्जाम्प्ट होता है। छोटा सोचा था जल्दी से जल्दी कराऊंगा, लेकिन मन करता है हर चीज बता दूं, ठीक है। 12 सबसेक्शन 8 के अंदर आते हैं। 12 सबसेक्शन 8 क्या बोलता है, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स। अगर आप गुड्स ट्रांसपोर्टेशन कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है B2B transaction, तो भाई इसमें कोई डाउट ही नहीं है। अगर B2B transaction है, खूब सारे फैक्ट्रीज वगैरह का सामान जाता है, B2B transaction है तो location of such registered person, और B2C transaction है जिस जगह से गुड्स आपने हैंडओवर किया वही प्लेस सप्लाई मान लिया जाएगा। 12 subsection 9 passenger transportation, passenger transportation भी B2B है, बहुत सारे लोग अपनी कंपनीज के काम से कॉर्पोरेट वर्क से घूमते रहते हैं, तो अगर B2B transaction है तो location of such registered person, और B2C transaction है तो जिस जगह से पैसेंजर ने जर्नी ऑन बोर्ड करी वही प्लेस सप्लाई माना जाएगा। 12 सबसेक्शन 10 क्या बोलता है, तो देखो अभी तक हमने B2B transaction कहां पे देखा, क्या 12 सबसेक्शन 1 में देखा? नहीं नहीं, वो तो यही बताता था कि सप्लायर एंड रिसीवर इंडिया के अंदर है, वही होता है। 12 सबसेक्शन 2 जनरल रूल, तो यहाँ पे हमने B2B देखा, आपको पता है। 12 सबसेक्शन 3 इमूवेबल प्रॉपर्टी वाला केस, यहाँ पे कोई B2B नहीं था। 12 subsection 4 gym restaurant beauty parlour, यहाँ पे भी कोई B2B नहीं था। 12 सबसेक्शन 5 ट्रेनिंग एंड परफॉर्मेंस, यहाँ पे B2B था। B2B है तो location of such registered person, B2C है तो जहाँ पे भी इवेंट हो रहा है, जहाँ पे भी ट्रेनिंग परफॉर्मेंस दी जा रही है वही place supply. 12 subsection 6 event admission वाली सर्विसेज, इमेजिका वाली, artist, sportific, scientific, musical concert जो भी है, आप यहाँ पे टिकट का पैसा दे रहे हो और एंट्री ले रहे हो, तो इस केस में कोई B2B नहीं था। 12 सबसेक्शन 7 इसका प्लेस सप्लाई क्या होगा, जहां पे भी इवेंट हो रहा है वही place. 12 subsection 7 event organisation वाली, तो यहाँ पे B2B आपको देखने को मिलेगा। 12 सबसेक्शन 8 गुड्स ट्रांसपोर्टेशन, यहाँ पे भी B2B देखने को मिलेगा। 12 सबसेक्शन 9 पैसेंजर ट्रांसपोर्टेशन, यहाँ पे भी B2B मिलेगा। 12 सबसेक्शन 10 क्या बोलता है, अगर आप रास्ते में कोई सर्विसेज लेते हो, किसी भी वेसल में, किसी भी व्हीकल के अंदर आप कहीं भी जा रहे हो, कोई सर्विसेज लेते हो, तो यहाँ पे कोई B2B नहीं है। और इस क्वेश्चन में बोला है कि प्लेस सप्लाई क्या माना जाएगा, जो फर्स्ट शेड्यूल पॉइंट होगा वही प्लेस सप्लाई माना जाएगा। याद करो क्वेश्चन बैंक में क्वेश्चन था कि एक फ्लाइट आ रही है बैंकॉक से, बैंकॉक से एक फ्लाइट आई चेन्नई, चेन्नई से फिर वो दिल्ली जा रही है, या वो बैंकॉक से दिल्ली आई होगी फिर चेन्नई जा रही होगी, ऐसा क्वेश्चन था, ठीक है। अब एक कस्टमर है जो चेन्नई से फ्लाइट को ऑनबोर्ड करता है और चेन्नई से दिल्ली के रास्ते में उसने मूवीज देखने की सर्विस ली 1000 रुपीज की, तो इसका प्लेस सप्लाई क्या माना जाएगा, तो इसका प्लेस सप्लाई बैंकॉक माना जाएगा, जहां से फर्स्ट शेड्यूल पॉइंट है, जहां से फ्लाइट चली। फर्स्ट शेड्यूल पॉइंट, मैं आपको वही एग्जांपल्स करवा रहा हूं जो आप लोग भूल जाते हो या गलत करते हो। 12 सबसेक्शन अपन 11 में आते हैं, टेलीकम्युनिकेशन सर्विसेज। तो सुनना मेरी बात, ये चार्ट काफी था इसके लिए। टेलीकम्युनिकेशन के लिए हमने क्या देखा, अगर फिक्स्ड टेलीकम्युनिकेशन लाइन है जैसे dish TV, antenna, Jio fibre, तो उस केस में बिलिंग लोकेशन से कोई मतलब नहीं है, बिल चाहे कहीं पे भी आए, place supply location where lines are installed, जहां पे भी टाटा स्काई की छतरी इंस्टॉल्ड है वही प्लेस सप्लाई माना जाएगा। और अगर मोबाइल की बात करें और अगर पोस्टपेड मोबाइल हो तो उस केस में जो बिलिंग एड्रेस है ना उससे मतलब है, मोबाइल की लोकेशन से मतलब नहीं है। अगर पोस्टपेड मोबाइल है तो जो बिलिंग एड्रेस है ना वो उससे मतलब है, ठीक है। और अगर प्रीपेड मोबाइल है तो देखो भाई, अगर आप ऑफलाइन रिचार्ज करवा रहे हो तो दुकान, जिस भी दुकान से आप रिचार्ज करा रहे हो वही प्लेस सप्लाई। फॉर एग्जांपल मैं रहता जयपुर में हूँ, बैंगलोर गया किसी काम से और वहां पर रिचार्ज करवाया दुकान वाले भैया से, ऑफलाइन सेलिंग एजेंट से, तो दुकान वाले भैया की जो लोकेशन है वही प्लेस सप्लाई मान लो। लेकिन अगर मैं ऑनलाइन रिचार्ज करवाता हूँ तो भाई ऑनलाइन केस में तो जो ऐप में मेरी लोकेशन पता रहती है ऐप वाले को, तो उस केस में तो प्लेस सप्लाई क्या माना जाएगा, location of recipient in the record of supplier, जो रेसिपिएंट की लोकेशन ना वही प्लेस सप्लाई माना जाएगा। तो देखो पोस्टपेड में तो बिलिंग, प्रीपेड में अगर आप ऑनलाइन रिचार्ज करा रहे हो तो आप ही की लोकेशन, और ऑफलाइन रिचार्ज करा रहे हो तो जो दुकान वाले भैया उसकी लोकेशन। अच्छा सपोज करो मेरी लोकेशन जयपुर है, ठीक है, मैंने मोबाइल में रिचार्ज कराया अपनी मम्मी का, इस वक्त मेरी मम्मी सपोज करो हरिद्वार में घूमने घूमने गई हुई है, ऋषिकेश में है, मान के चलो इस वक्त मेरी मम्मी ऋषिकेश में है, तो प्लेस सप्लाई जयपुर ही होगी भाई। आप किसी और का रिचार्ज करा रहे हो उससे क्या फर्क पड़ रहा है, उस सर्विस तो आप ही ले रहे हो ना, पैसा तो आप ही दे रहे हो ना, ठीक है। थीम समझना आप, जो खर्चा कर रहा है उसी की लोकेशन को प्लेस सप्लाई मानना चाहिए। अच्छा एक पॉइंट रह गया था अपना 10(1) CA। 10(1) CA क्या बोलता है, ओवर the counter sales. ये नया ही प्रोविजन आया था last time. Over the counter sales क्या बोलता है कि भाई आप रास्ते चलते अगर कोई सर्विस ले लेते हो, फॉर एग्जाम्पल आप कहीं घूमने गए, शिमला घूमने गए, रास्ते चलते आपने दिल्ली घूमने गए, आपने दिल्ली में सरोजनी में देखा भैया ये रास्ते चलते सामान मिल रहा है खरीद लेते हैं, इस केस में प्लेस सप्लाई क्या माने। तो देखो भाई अगर आप घूमने गए और आप रजिस्टर्ड हो, फॉर एग्जाम्पल मैं शिमला घूमने गया और मेरे को वहाँ है ना लैपटॉप पसंद आ गया बिजनेस के लिए और मैंने उसको अपना जीएसटी नंबर दे दिया, तो B2B transaction हो गया अगर, तो location of such registered person, ठीक है। B2C transaction है और अगर रिसीवर सप्लायर को अपना एड्रेस बता देता है, एड्रेस भी पूरा ना बता के अगर सिर्फ अपना स्टेट भी बता देता है ना मैं कौन से स्टेट का हूं, तो प्लेस सप्लाई रिसीव जो रिसीवर है ना उसके स्टेट की लोकेशन को ही मान लेंगे। भाई गवर्नमेंट का इंटेंशन क्या है, जो खर्चा कर रहा है उसी की लोकेशन को प्लेस सप्लाई माने, ठीक है। अगर B2C transaction है तो अपना सिर्फ स्टेट भी बता देता है ना, तो भाई जो उसकी स्टेट है ना वही प्लेस सप्लाई मान लेंगे, कुछ भी नहीं बताता तो फिर इन that case तो लोकेशन ऑफ सप्लायर को प्लेस सप्लाई मानना पड़ेगा। 10(1) 12 सबसेक्शन 11 भी हो गया। 12 सबसेक्शन 12 में आते हैं बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विसेज। इस केस में क्या बोला जाता है कि देखो अगर बैंक के अंदर आपका अकाउंट है, ठीक है, बैंक में अगर आपका खाता है तो आपका एड्रेस बैंक वालों के पास होगा, तो इन that case आप उस बैंक से पूरे इंडिया में कहीं पे भी सर्विस लो, जो आपने बैंक में अपना एड्रेस लिखवा रखा है ना, लोकेशन ऑफ रिसीवर, वही प्लेस सप्लाई मान लेंगे। मेरा अगर अकाउंट दिल्ली आईसीआईसीआई बैंक में है और मैं आईसीआईसीआई बैंक मुंबई में सर्विस लूं तो भी मेरा प्लेस सप्लाई दिल्ली ही माना जाएगा। लेकिन अगर मेरा किसी बैंक में अकाउंट नहीं है तो बैंक वालों के पास मेरा एड्रेस ही नहीं है, in that case place supply will be location of supplier of services. 12 subsection 13 में आते हैं इंश्योरेंस के केस में। इंश्योरेंस के केस में हमेशा B2B transaction होता है क्या? बिल्कुल होता है। तो अगर इंश्योरेंस का केस है B2B transaction होता है तो location of such registered person, और B2C transaction है तो लोकेशन ऑफ रिसीवर को प्लेस सप्लाई माना जाएगा, क्योंकि बैंक वालों के पास रिसीवर की डिटेल्स हमेशा होती है, केवाईसी हमेशा करवाते ही है। 12 सबसेक्शन 14 में आते हैं एडवर्टीजमेंट सर्विसेज। ये क्या बोलते हैं, ध्यान से सुनना। अगर गवर्नमेंट एडवर्टीजमेंट सर्विसेज लेगी तो 12 सबसेक्शन 14 लगेगा, आम जनता लेगी गवर्नमेंट के अलावा कोई और लेगा तो 12 सबसेक्शन 2 लगेगा। अब गवर्नमेंट का एडवर्टीजमेंट का प्लेस सप्लाई कैसे निकालेंगे, केस टू केस डिपेंड करता है। क्वेश्चन बैंक के अंदर एक क्वेश्चन दे रखा था, आप उसको देख लेना, इजीली आप समझ जाओगे। हर केस में डिपेंड करता है। फॉर एग्जांपल अगर गवर्नमेंट टीवी पे एडवर्टीजमेंट करवा रही है तो कितने स्टेट्स में कितने लोग देख रहे हैं, क्वेश्चन में डेटा दे रखा होगा उस हिसाब से होगा। रेल पे आपने कोई पर्चा चिपका दिया बच्चे दो ही अच्छे, तो जहां जहां से जितनी रेलवे की ट्रैक है, जिस स्टेट में कितने किलोमीटर तक है, उस हिसाब से होगा। हर केस में अलग अलग है, तो इसका आप एक क्वेश्चन कर लोगे तो आपका काम हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 16 दिखने में थोड़ा सा खतरनाक है लेकिन है बहुत ही आसान, ठीक है।
रिकॉल हो रहा होगा जिन लोगों ने भी पढ़ा हुआ है, या तो मेरे रिवीजन वीडियो से या क्लासेस से, कोई दिक्कत है नहीं, ठीक है। अब आते हैं, अच्छा एक इसका एक सर्कुलर भी था एडवर्टीजमेंट का, ध्यान से सुनना। एडवर्टीजमेंट का एक सर्कुलर ये था कि जैसे सपोज करो मैंने क्या किया, किसी को बोला कि भाई आप मुझे आप जगह दे दो, आप मुझे सिर्फ अपनी जगह दे दो, मेरे को अपना होर्डिंग टांगना है, मेरे को अपना एक बैनर टांगना है जिसमें मैं ऐसे खड़ा रहूंगा, ठीक है, आप तो मुझे अपनी जगह दे दो, मेरे को क्या करना है, होर्डिंग टांगना है। तो उसमें सेक्शन 12 सबसेक्शन 2 लगेगा या 12 सबसेक्शन 3? तो पॉइंट सर्कुलर ने बोला कि देखो आप किसी से जगह ले रहे हो तो इमूवेबल प्रॉपर्टी से रिलेटेड सर्विस हो गई, तो उस केस में मैंने किसी को 1 लाख रुपीस दिया, मैंने कहा आप अपनी जो बिल्डिंग है ना, बिल्डिंग पे मेरे को होर्डिंग टांगना है, आप बताओ कितना किराया लोगे। तो उसने मेरे को बोला कि भाई 30,000 रुपीज़ पर मंथ लूंगा, तो उसका प्लेस सप्लाई 12 सबसेक्शन 3 के हिसाब से डिसाइड होगा। दूसरा केस सपोज करो मैंने क्या किया, एक कंपनी थी राधिका एडवर्टीजमेंट्स, राधिका एडवर्टीजमेंट, ठीक है, एक एडवर्टीजिंग कंपनी है इनकी राधिका की। अब सीन क्या है, मैंने इनको बोला कि देखो मेरे को एडवर्टीजमेंट करना है, इन्होंने कहा आप बता दो किस चीज़ का एडवर्टीजमेंट है, कैसा बैनर लगेगा, क्या डिजाइन होगा, क्या लिखना है, कहाँ लगेगा, सब हम कर लेंगे। पूरा एडवर्टीजमेंट इन्होंने मेरा सामान लिया, मैंने इनको 5 लाख रुपीस दिए, पूरा एडवर्टीजमेंट इन्होंने मेरा सामान लिया। In that case 12 subsection 2 will apply, क्योंकि मैं तो गवर्नमेंट हूँ नहीं। इन्होंने क्या किया, अब इन्होंने क्या किया, राहुल को 2 लाख रुपए दिए और कहा कि आपकी जगह देनी है, जगह दे दो होर्डिंग टांगने के लिए। अब राहुल से इन्होंने जगह ली राधिका ने, तो in that case 12 subsection 3 will apply, immovable property वाला केस। मैंने 5 लाख रुपीस दिए, 12 सबसेक्शन 2, इन्होंने इसको 2 लाख रुपीस दिए, 12 सबसेक्शन 3 will apply. मेरे ख्याल से याद आ रहा होगा। सेक्शन नंबर 13 की तरफ मूव करते हैं। सेक्शन नंबर 13 क्या बोलते हैं, ध्यान से सुनना। 13 ऐसा बोलता है, देखो यहाँ पे कोई B2B तो हो नहीं सकता। सेक्शन 13 में सप्लायर या रिसीवर में से दोनों में से एक जना इंडिया के बाहर होगा। B2B तो तब होता है जब दोनों ही इंडिया में हो, दोनों ही GST में इंडिया में रजिस्टर्ड हो, तो B2B तो हो नहीं सकता सेक्शन 13 में। 13 सबसेक्शन 1 यही बोलता है कि भाई दोनों में से एक जना इंडिया के बाहर हो, इंपोर्ट एक्सपोर्ट और सर्विस हो, सेक्शन 13 लगेगा। 13 subsection 2 general rule, general rule क्या बोलता है कि भाई पहली प्रायोरिटी लोकेशन ऑफ रिसीवर, दूसरी प्रायोरिटी लोकेशन ऑफ सप्लायर। जैसे सेक्शन 12 का जनरल रूल बोलता था, वहां B2B था, यहाँ B2B नहीं है। पहली प्रायोरिटी लोकेशन ऑफ रिसीवर, दूसरी प्रायोरिटी लोकेशन ऑफ सप्लायर। इस सेक्शन 13 के अंदर एक ही चीज काम की है, सेक्शन 13 सबसेक्शन 3 थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझना। देखो भाई, सेक्शन 12 सबसेक्शन 4 में हमने देखा था कि आप अपने जिम में, रेस्टोरेंट में, ब्यूटी पार्लर में कोई सर्विसेज देंगे तो प्लेस सप्लाई क्या माना जाता है, जहां पे भी आप सर्विसेज ले रहे हो। सेक्शन 13 सबसेक्शन 3 भी ये बोलता है कि आप जिम, रेस्टोरेंट, ब्यूटी पार्लर की सर्विसेज लोगे, मैं सिंगापुर में खाना खा रहा हूँ तो प्लेस सप्लाई सिंगापुर मानेगी, जाहिर सी बात है। पर सेक्शन 13 सबसेक्शन 3 एक बात ये बोलता है कि आप अपने गुड्स पे भी अगर कोई सर्विसेज ले रहे हो ना, आप अपने गुड्स पे भी कोई सर्विसेज ले रहे हो तो it will come under section 13 subsection 3। For example मेरी गाड़ी खराब हो गई, मैंने एक इंजीनियर बुलाया दुबई से, गुड्स पे ट्रीटमेंट करने के लिए सेक्शन 13 सबसेक्शन 3 will apply. लेकिन अगर सेक्शन 12 का केस है, मेरी गाड़ी खराब हो गई और मैंने दिल्ली से एक मैकेनिक बुलाया, तो in that case general rule will apply. ठीक है, समझ मेरी बात, थोड़ा सा इनडेप्थ है, अगर आप लोगों ने पहले से पढ़ रखा होगा तो अच्छे से समझ आ रहा होगा। तो ये बोल रहा है कि अगर आप अपने गुड्स पे भी कोई ट्रीटमेंट लोगे ना, तो प्लेस सप्लाई जहां पे भी गुड्स का ट्रीटमेंट हो रहा है वही प्लेस सप्लाई माना जाएगा। मैंने अपनी गाड़ी दुबई भेज दी सही करने के लिए तो प्लेस सप्लाई दुबई, दुबई से इंजीनियर आके यहाँ सही कर रहा है तो प्लेस सप्लाई इंडिया। ठीक है भाई, कोई दिक्कत की बात नहीं। अब इसके कुछ एक्सेप्शन थे। एक्सेप्शन ये थे कि अगर आपने कोई मशीन टेम्पररी बेसिस पे इंपोर्ट करी, जैसे मिस्टर जॉन है, उनकी मशीन खराब हो गई, उन्होंने क्या किया, इंडिया के अंदर मिस्टर उमंग नाम के एक पर्सन है, उनको बोला कि आप हमारी मशीन सही कर दो, मुंबई में रहते हैं उमंग, ठीक है। अब मिस्टर उमंग अपनी मशीन मुंबई में भेजेंगे तो प्लेस सप्लाई मुंबई होना चाहिए जहां पे भी ट्रीटमेंट हो रहा है। लेकिन गवर्नमेंट ये कह रही है देखो मिस्टर उमंग क्या कर रहे हैं, फॉरेन करेंसी में पेमेंट कर रहे हैं, देखा जाए तो एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस हो रहा है। ये एक्सपोर्ट की 5 कंडीशंस होती हैं, आपको पता होगा। एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस हो रहा है बेसिकली ये। तो गवर्नमेंट कह रही है कि भाई इस केस में हमको फॉरेन करेंसी इंडिया में आ रही है तो प्लेस ऑफ सप्लाई हम जनरल रूल से निकालेंगे, ना कि 13 सबसेक्शन 3 से निकालेंगे। जनरल रूल क्या बोलता है, पहली priority location of receiver, receiver की लोकेशन क्या है, मिस्टर जॉन की लोकेशन यूएसए में रहते हैं मिस्टर जॉन, तो प्लेस सप्लाई यूएसए माना जाएगा, उस पर जीएसटी नहीं लगाएंगे। ठीक है, तो अगर आप गुड्स को टेम्पररी बेसिस पे इंपोर्ट करते हो तो, लेकिन ये ध्यान रहे कि आप उस गुड्स को इंडिया में यूज ना करो, ऐसा ना हो कि भैया उमंग सोच रहा है कि मिस्टर जॉन की मशीन तो बहुत ही बढ़िया है, 1-2 महीने यूज कर लेता हूँ, ऐसा नहीं चलेगा। अगर आपने यूज कर लिया तो फिर प्लेस सप्लाई 13 सबसेक्शन 3 के हिसाब से निकलेगा और प्लेस सप्लाई मुंबई मान लिया जाएगा। ठीक है साहब। इसी तरीके से एक्सेप्शन डायमंड के ऊपर भी है कि अगर कोई फॉरेन का बंदा हीरे बेचता है, अनपॉलिश डायमंड बेचता है और बोलता है इंडिया में आप इसको पॉलिश करके दे दो, तो प्लेस सप्लाई इंडिया ना मान के अपन place supply section 13 subsection 2 के हिसाब से निकालेंगे और प्लेस सप्लाई क्या हो जाएगा, location of such registered person 13 subsection 2 के हिसाब से। ठीक है साहब। प्रॉपर्टी वाला केस हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ये बाकी सारे केसेस एज it is हैं। आप किसी इवेंट में गए, सिंगापुर में इवेंट हो रहा है तो प्लेस सप्लाई सिंगापुर मान लेंगे, तो सारे केसेस वही हैं रिपीटेटिव जो सेक्शन 12 में थे, पढ़ने की भी जरूरत आपको नहीं है। ठीक है, अब हम आते हैं सेक्शन 13 सबसेक्शन 8 पे, बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विसेज। ये क्या बोलता है, सेक्शन 13 में दो ही काम के हैं, एक तो 13 सबसेक्शन 3 जिसके एक्सेप्शन रूल्स काम के हैं, और 13 सबसेक्शन 8। 13 सबसेक्शन 8 क्या बोलता है कि अगर आप बैंकिंग और फाइनेंशियल की सर्विस लेते हैं, जैसे 12 सबसेक्शन 12 था तो मैंने नीचे लिखा भी है difference between 12 subsection 12 and 13 subsection 8। तो ये ऐसा बोलता है कि देखो अगर आप banking and financial intermediary services लेते हैं, देखो पहले बैंकिंग के केस में आते हैं, तो 12 में ऐसा था कि अगर रिसीवर की लोकेशन है बैंक के पास तो location of receiver, otherwise location of supplier. लेकिन सेक्शन 13 में ऐसा है ऑलवेज लोकेशन ऑफ सप्लायर। अब इसका कॉन्सेप्ट बड़ा लॉजिकल है बट अभी टाइम है नहीं, तो always location of supplier of place supply मानेंगे बैंक के केस में, सेक्शन 13 के केस में। अब इंटरमीडिएरी क्या होता है, इंपॉर्टेंट है, इसका भी क्वेश्चन एग्जाम में काफी बार पूछा जाता है, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप इस पर डबल स्टार लगा लो। कौन सा क्वेश्चन है देखो, समझना मेरी बात। क्वेश्चन नंबर है आपका, इंटरमीडिएरी वाला क्वेश्चन नंबर 24, ठीक है। इंटरमीडिएरी कौन होता है? जो दो लोगों को मिलाने का काम करता है, खुद से कोई गुड्स एंड सर्विस नहीं देता, बस दो लोगों को मिलाने का काम करता है। फॉर एग्जाम्पल फॉरेन का एक पर्सन था मिस्टर एक्स, ऑस्ट्रेलिया में रहता है, उसने कहा इंडिया में मेरे को वही बोला कि भाई मेरे को इंडिया में एक गुड्स परचेज करना है, सबसे सस्ता कहाँ मिलेगा। मैंने उसको दुकानदार का एड्रेस बता दिया, मैंने कहा आप ये फोन नंबर है, बात कर लो, जितने का भी आप सामान खरीदोगे ना उसका 10% कमीशन मेरे को दे देना, जितने का भी आप सामान खरीदोगे उसका 10% कमीशन मेरे को दे देना। तो मैं खुद से कुछ मेहनत नहीं कर रहा हूँ, बस उसका नंबर ही तो दे रहा हूँ, दो लोगों को मिलाने का काम कर रहा हूँ, इंटरमीडिएट। तो उस केस में प्लेस सप्लाई पता है क्या होगा? इंटरमीडिएट केस में banking, financial and intermediary services. Intermediary case में प्लेस सप्लाई क्या होगा? Location of supply और सर्विस। तो देखो अगर आप इस क्वेश्चन को पॉज करके देखोगे ना तो इस क्वेश्चन में बंदा इंटरमीडिएट सर्विस का काम कर रहा है और ये बंदा न्यू दिल्ली का है, भले इसको पैसा फॉरेन करेंसी में मिल रहा हो उससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन प्लेस सप्लाई दिल्ली माना जाएगा। और इस क्वेश्चन में एंड में पूछा है क्या ये एक्सपोर्ट है, एक्सपोर्ट की एक कंडीशन ये भी होती है कि प्लेस सप्लाई आउटसाइड इंडिया होना चाहिए, लेकिन इस क्वेश्चन में तो प्लेस सप्लाई न्यू दिल्ली होगा तो इसको नहीं माना जाएगा। आप एक काम करो, इस क्वेश्चन को पॉज करो, ये क्वेश्चन है और इसका आंसर है, या आप इसको रीड मारो, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इसी तरीके से एक क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 20। 20 के अंदर पता है क्या है कि एक फॉरेन की कंपनी है, उन्होंने इंडिया में एक फर्म को बोला कि हम इंडिया में कोई प्रोडक्ट लॉन्च करना चाहते हैं, आप इंडियंस का टेस्ट पूछ के बताओ उनसे, जा जाके पूछो कि आप खट्टा पसंद है, मीठा पसंद है, नमकीन पसंद है। तो भाई इस केस में वो जो इंडिया वाला पर्सन है ना, वो इंटरमीडिएट सर्विस नहीं दे रहा, वो खुद से मेहनत कर रहा है, वो दो लोगों को मिला नहीं रहा है, वो खुद से सर्विस दे रहा है लोगों से पूछने की, उसके बदले में पैसा ले रहा है। तो ये इंटरमीडिएट में नहीं आएगा, ये जनरल रूल में आएगा, 13 सबसेक्शन 2 में आएगा। ये दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर 20 एंड 24। आप इसको पॉज करके देख लो, देख सकते हो आप कितनी बार एग्जाम में पूछा है। ये बुक और question bank, summary book question bank आप पढ़ लो, मोर देन सफिशिएंट है। डाउट लगता है go for the fast track batch जो मेरा है, अदरवाइज गो फॉर this, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है वेबसाइट का, akgclasses.com, वहां से आप ले सकते हो। वैसे मैं एडवर्टीजमेंट वगैरह करते नहीं, बच्चे ही माउथ पब्लिसिटी करते हैं, जरूरत पड़ती नहीं। सुनना मेरी बात। अगला आता है hiring of means of transport. तो बैंकिंग फाइनेंशियल इंटरमीडिएट तो कर लिया, hiring of means of transport इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको अपन बाद में कभी देख लेंगे, आप मेरे डिटेल रिवीजन वीडियो में जाके देखना, ठीक है। 13 सबसेक्शन 10, वही ये पैसेंजर वाला कि भाई पैसेंजर जहाँ से जर्नी शुरू करेगा वही प्लेस सप्लाई मानेंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। OIDR के केस में क्या होगा, वैसे तो मेरा एक OIDR का डिटेल कॉन्सेप्ट रिवीजन कॉन्सेप्ट बाइट है, उसको देखना, लेकिन मैं बता देता हूँ। Online information database access and retrieval services, अगर सात में से अगर दो कंडीशन भी आपने मैच कर दी ना तो प्लेस सप्लाई इंडिया माना जाएगा, ठीक है। अब एक बात के लिए ध्यान से सुन लेना, OIDR को भी एक मिनट में समअप करवा देता हूँ, समझना मेरी बात। अगर सप्लायर इंडिया के बाहर का है, सप्लायर इंडिया के बाहर का है, OIDR service जैसे नेटफ्लिक्स हो गया, ठीक है, जहाँ पे कंप्लीटली ऑटोमेटिक सिस्टम होता है, कोई मैनुअल इंटरवेंशन नहीं होता, उसको OIDR बोला जाता है। जैसे आपने जियो हॉटस्टार हो गया, स्पॉटिफाई हो गया, OIDR है, इसका प्रीमियम लिया आपने तो कोई मैनुअल इंटरवेंशन नहीं होता कि कोई बंदा आपको कुछ करेगा। OIDR के केस में अगर सप्लायर इंडिया के बाहर है और रिसीवर इंडिया के अंदर है और रिसीवर GST में रजिस्टर्ड है, तो प्लेस सप्लाई अपने बिजनेस के लिए सर्विस ले रहा है रिसीवर, तो उसको RCM में वो टैक्स दे देगा। और अगर सप्लायर इंडिया के बाहर है, रिसीवर अनरजिस्टर्ड जैसे आप लोग, उस केस में गवर्नमेंट ये बोलती है सप्लायर को कि आप इंडिया में अपना कोई एजेंट बिठाओ, उसको बोलो रजिस्ट्रेशन ले, और वो फॉरवर्ड चार्ज में टैक्स देगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। और अगर OIDR का सर्विस प्रोवाइडर ही इंडिया का है, खुद ही इंडिया का है वो, जैसे जियो टीवी, तो गवर्नमेंट बोल रही है कि सप्लायर ही टैक्स दे देगा, फिर तो क्या दिक्कत है, ठीक है। सेक्शन 13 सबसेक्शन 13 क्या बोलता है कि गवर्नमेंट अगर कुछ चेंज भी करना चाहे प्लेस सप्लाई के प्रोविजंस में, गवर्नमेंट सपोज करो प्लेस सप्लाई के हिसाब से क्या हो रहा है, कोई पर्टिकुलर सेक्शन है जिसमें ऐसा ऐसा होना चाहिए, लेकिन गवर्नमेंट चाहे तो कुछ चेंज करना चाहे तो कर सकती है, ऐसा इन्होंने बोला डबल टैक्सेशन रोकने के लिए, या कहीं पे भी टैक्स नहीं लग रहा ना इंडिया में ना फॉरेन में, तो टैक्स लगाने के लिए। जैसे गवर्नमेंट ने कुछ नोटिफाई भी किया, जैसे मान के चलो आप एक एयरक्राफ्ट लेके, सपोज करो इंडिगो का एयरक्राफ्ट है, वो ऑस्ट्रेलिया में खराब हो गया, इंडिया से ऑस्ट्रेलिया गया था, खराब हो गया, ऑस्ट्रेलिया में वहां का कोई इंजीनियर उस पर ट्रीटमेंट कर रहा है, तो प्लेस सप्लाई क्या होना चाहिए? तो आप बोलोगे सर सेक्शन 13 सबसेक्शन 3 के हिसाब से प्लेस सप्लाई जहां पे भी गुड्स पे ट्रीटमेंट हो रहा है वो होना चाहिए, ऑस्ट्रेलिया होना चाहिए था। पर गवर्नमेंट ने बोल दिया इस केस में हम प्लेस सप्लाई क्या मानेंगे, location of receiver of service मानेंगे। ऐसा सेक्शन 13 सबसेक्शन 3 के अंदर डिफाइन कर दिया कि भाई एयरक्राफ्ट है या कोई वेसल है खराब हो गया तो वैसे तो 13 सबसेक्शन 3 लगना चाहिए था, लेकिन हम तो location of receiver of service मानेंगे, मतलब इंडिया ही मान लेंगे हमारे वाले एग्जाम्पल के अंदर तो, ठीक है, ठीक है भाई। तो ये चैप्टर आपका डन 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 हो चुका है। जो भी इंपॉर्टेंट सर्कुलर था वो मैंने आपको बता दिया, कि एडवर्टीजमेंट वाला वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट था, बाकी आपको एज सच कुछ ज़्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। ये ट्रांसपोर्टेशन वाला सर्कुलर था, इतने डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, आप इतना सा ध्यान में रखना कि ट्रांसपोर्टर के केस में अगर देखो सेक्शन 12 के केस में अगर ट्रांसपोर्ट का केस है, सेक्शन 12 के केस में, तब तो 12 सबसेक्शन 8 लगाते ही, B2B transaction है तो ठीक है, B2C है तो जिस जगह से गुड्स हैंड ओवर किया। और सेक्शन 13 का केस है ट्रांसपोर्ट का, तो सेक्शन 13 सबसेक्शन 2 लगेगा जनरल रूल। पहले अलग लगता था, अब amendments के बाद ये लगने लग गया। तो आप लिख लो कहीं, in case of transportation services if section 12 applies then 12 subsection 8 will be applicable. और in case section 13 will apply, suppose करो ट्रांसपोर्ट कंपनी इंडिया के बाहर की है और आप रिसीवर इंडिया का है, हो सकता है ना cargo company transport India company की बाहर की हो, तो सेक्शन 13 लगेगा। तो सेक्शन 13 अगर लग रहा है तो सेक्शन 13 सबसेक्शन 2 लगेगा जनरल रूल। जनरल रूल क्या बोलता है, पहली प्रायोरिटी लोकेशन ऑफ रिसीवर, दूसरी प्रायोरिटी लोकेशन ऑफ सप्लायर, ठीक है, यही ये सर्कुलर बोलता है, ठीक है। चलिए, thank you so much, पसंद आया लाइक जरूर करना और अपने दोस्तों को भी बताना। चलो, thank you so much, bye, take care.